तो देवियों सजनों महरुभाओं नमस्कार कैसे आप लोग उमीद करता हूं बिल्कुल फस्क लास होंगे तो आज मेरे चेहरे थोड़ा सा आप ज्यादा ही मुस्काम देख रहे होंगे और इसकी वज़ा एक यह है कि जैसे आपने थमनेल में देख लिया होगा कि मैं क्या च प्रोडक्ट किचैन से संबंदित है और किचैन में कर देख अंजया लेने वाले को आफर देने वाले को एच्छा लएगा तो यह प्रोड़क्ट अभी मैं आपके सामदे ला रहा हूं यह अभी मैं आदू इसको आप sponsored बिल्कुल मत समझिएगा ये कोई sponsored नहीं है और चलिए इसकी कहाने भी मैं बता देता हूं कि ये मैंने क्यों मंगवाया हाला कि मुझे ये गिप्ट नहीं देना है ये मुझे समझना था थोड़ा और दिस वन दिस इज दा में प्रोड़क्ट ये पैकिंग था जो में जान से चलके आता है और उसके बाद ये पैकिंग है और इसमें आप देखी सकते हो और थमनेल में आपने देखा ही होगा तो ये है वो प्रोड़क्ट ब्रांड है सेडो एस एचे डी और डबलू तो देखो ये खास क्यों है खास ये इसलिए है मेरे लिए क्योंकि ये प्रोड़क्ट मुझे एक दिल्ली के फ्रेंड ने रिकमेंड किया है तो किचन का टूल सिए किचन में काम आने वाला है और रोज काम में आने वाला है लेकिन ये मेरे को दिल्ली के एक फ्रेंड ने रिकमेंड कि बात हो सकता है संजोकी रही हो कि उनसे हमारी बात चीत हो रहे ही थी और उसी समय साइद उनके सामने ये खुला हुआ था पैकेट तो उन्होंने मुझे भी रिकमेंड कर दिया कि ये महाई देखिए इतना प्यारा है ये ट्री फोर्टी नाइन इसका प्राइस है और ये था 3.99 का उस टाइम ये 3.99 का था फिर दिपावली दो चार दिन बाद दिपावली का सेल सुरू होने वाला था जो डिस्काउंट वाला चलता है तो मैं थोड़ा सा 3-4 दिन वेट कर लिया और ये मुझे पढ़ा 3.49 का दिपा ये है हमारा प्रोड़क्ट 22 में एक पर्ची पर्ची है तो ये डबा पहला डबा ये सेकेंड डबा ये और इसके अंदर एक ये इसका कंटेनर कंटेनर कहा है या बाक्स कहले टूल वाक्स जैसे होता है तो यह सबसे बड़ी बात जो है असा चली साइद मेरी बात अधुरी रह गई थी तो दिल्ली के मेरे एक फ्रेंड ने इसको रिकमेंड किया था मुझे और उस फ्रेंड को उसके मुंबई के पैसले ने रिकमेंड किया था क्योंकि उसने मंगवा था सबसे पहले जिसने मंग़ंगा था वो मुंबई का फ्रेंड और जानता भी हूं उसको तो दिल्ली वाले फ्रेंड को उसने रिकमेंड किया कि यार यह बड़ा ही बढ़िया एक प्रोड़क्ट है मैंने किचन के लिए मंगवाया है वो भी हो सकता है संजोग की बात रही हो अधरवाइज वैसे कौन रोज मर्रा की बात्चित होती है किसी फ्रेंड से तो इसमें कोई किचन के टूल्स के बारे में तो बात करेगा नहीं बट हो सकता है में भी जैसे इसी टाइम मेरे एक पास किसी का फोन आ जाए मेरे सामने यह खुला हो तो 50% चांसे हैं कि मैं बता दूंगा कि यार एक प्रोड़क्ट मंगवाया था अमेजान से और बड़ा बात है जो चीज अगर किसी को अच्छी लग जाए तो साइद उसको ज्यादा भागाई होंगे उसने दिल्ली वाले को बोला कि यार मंगवाय इसको हमेजान पर है 399 का उसने भी 399 का मंगवाय था बट यह 349 का ही हो चुका है अभी 349 का ही है तो यह देखिए सबसे बढ़ है जो है सो है इसका यह क्वालिटी जो है ना बाक्स क्वालिटी जो इसका टूल बाक्स इसको बोले यह किचन में आप रखो देख के थोड़ा सा मजा ही आएगा और गिफ्ट करने के लिए तो बहुत ही बढ़ी आइटम है आप बीवी से करते हो प्यार तो इससे कैसे करो है था इनकार से अर्ला कि देखिए पान tabii संवाल सकते हैं जो भी lawsuit मा भाभ भी कोई से लिए ब़ह घ्ट है लिए घी घंट सकता है और आप ऐसे देख के समझ सकते हं कि बतार घ्ट तो यह बहोत बढ़ी व्यां है ये अकिन चीज के साथ आती है भाई खड़ा रह तो यह है थैंक्स पार स्वापिंग विट सेड़ कलेक्शन इसकैन में पर तो आप भी सकते हो यहीं से बट मैं पड़के सुना दिता हूं यानि यह आप स्कैन करेंगे स्कैनर से जो बारकोड स्कैनर आता है तो इसमें इसमें आपको एक बुक ऐसी मिलेगी जिसके अंदर बुक डाउनलोड करेंगे आप बाई पोस्ट या कॉरियर से नहीं आएगा बुक डाउनलोड होगी सेंड्वीच रेसिपी इसके अंदर सो तरह की हंड्रेड प्लस सेंड्वीच रेसिपी आपको बनाने के लिए बताएगा उस बुक में वह आपको बताओर गिफ्ट मिलेगा वो बुक और एक है इसके अंदर जो एक तो यह था पेपर और यह हमारा यह बिल है आपको दिख अब बात करते हैं इसकी को रिकमेंड कर रहा है जैसे मुझे दिलीवाल रिकमेंड किया मैं चीज है इसका गिफ्ट के रूप में बहुत बढ़िया सुन्दर आइटम है गिफ्ट कीचेन में रहेगा तो अच्छा लेगा और इसको सजा के ऐसे रखना बहुत अच्छा लग उसने नीले सेड में भी आता है उसको महवाया था बट मैंने जब इसको अमेजान पर देखा तो यह मुझे पिंक वाला कलर ज्यादा ही बेटर लगा सुन्दर लग रहा था तो मैंने इसको मुझा इस फरस्ट यह पहला इसकी देखो उन्होंने जो बोला था उसके हिसाप स उसकी क्युक्ति है इतने यह देखने में इतना सफ्ट लग रहा जैसे यह रबर रबर नहीं है बट यह इसकी देखके से लगता है जैसे यह रबर ही हो इतना सौबट है यह आपकड़ेंगे तो इतना ना चलाएगा उसके बाद Danandon इसकी क्ालीटी में चीज़ जो हमारा यह प्रोड़क्ट है इसकी, आपको ये तो 20-30 रुपे में कहीं भी मिल जाएगा, ठीक है ना, बट ये क्वालिटी नहीं मिलेगी, आप इसको पूरा पकड़ के एंट के घुमा फिर आके यूँ देख लो, ठीक है न, इसको पूरा आप तोड मरोड़ने की कोशिस करके देख लो ये हिलने वाला नहीं है बिल्कुल, इतना strong material है इसका, बिल्कुल build quality एक नमर की है, और यही वज़ा है, ये पसंद है लोगों का, second ये एक नमर का, इसकी धार इतनी तगड़ी है, और चाकु हलका फुलका ये move हो रहा यहां पर, जैसे ऐसे करके दिखाता हूँ, हलका सा, प ये, plane में, इसके अंदर दाते थे यहां पर, ठीक है, अब यार इससे सबजी ही नहीं कटेगी, इससे कुछ भी कट जाएगा, third ये था, danger लग रहा नहीं, है बहुत प्यारा, तो ये kitchen के लिए और मजबूत उतना ही, build quality इसकी जो है, ये material जो है, stainless steel में है, और material बहुत ही करके अब इसकी देखो, ये, last तक ऐसे ही, इसका जो मुटाईपन है, ये यहां तक last तक ऐसे ही बना हुआ है, मजबूत उतना ही है, प्लस ये इसमें भी दाते दिये हुए, आप देखो, यहां पर, दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, जैसे दिखाऊ यार, तो दाते हैं इ ये, बहुत ही स्टांग, ये तो हिलता भी नहीं अपनी जगह से, पूरा दम लगा लो, तो हलका फुलका, हलका फुलका मूब हो रहा है, तो बहुत ही स्टांग मटेरियल है, तो ये पांच प्रोडक्ट हैं, और मेरे खाल से फिफ्ट जो है, वो या तो ये भी हो सकता है, या इसकी जगह सीजर हो सकता है कैंची जैसा कि इस फोटो में दिया हुआ है तो मेरे खाल से यह कैंची भी देते होंगे तो यह है अपने आइटम और मैं अपनी तरफ से यही कहूंगा कि अगर आप किचन में अपने कोई बढ़ियां सागिप्ट देना चाहते हैं किचन वाल लो 20-30 का मिल जागा कहीं पर भी 30 रुपे 40 रुपे का ऐसा आ जाएगा और लेकिन यह एक जितने दिन चलेगा उतने में वैसे वैसे दस खतम हो जाएंगे उतना दिन यह चल जाएगा इसकी क्वालिटी इतनी बढ़िया है ठीक है ना इसकी क्वालिटी ऐसी है कि 30-40-40 वा किचन में ऐसे तो इसकी लुप बहुत अच्छी लाएगी कि सारे तुरूज यूज होंगे नहीं तो यूज सजा के रखा रहेगा किचन के अंदर आप इसका यह देखो लुक ठीक है तो चलिए वीडियो बहुत लंबा नहीं करूंगा और अगर आपको भी लगता है तो अ और एक बात और बता दू मैं इसको जहां तक आप सभी को पता है कि मैं दुकान भी चलाता हूं रेड़मेट गार्मेंट्स प्लस कास्मेटिक्स की दुकान है कास्मेटिक्स का सोरूम टाइप का है सीसा वीसा लगा हुआ है उसके अंदर मैं इसको रखूंगा दुकान पर और ऐसे छोड़ दिया था जो भी ग्रहाख दुकान पर आजहां वह इसके बारे में एक discussed disappears हमें भी चेहिए और our उनका यही कहना था कि घर के लिए मंगाेंगे बता और घिफट अब तो चलिए मेरी तरब से इस मखर शक्रांग reiter Auch जाहें तो भी मगा सकते हैं कि डिसक्रिप्छिन में डाल दूंगा और आप भी अपना अगर प्रोडुक्ट मंगाते हैं तो वीडियो में जरूर एख बार बता देना कि आपको कैसा लगा कि क्या तो चलिए वीडियो समाप्थ करते हैं जाहिं बंदे मात्रम बाई बाई